दोस्तों, आपली मराठी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका पवन भारद्वाज। आज हम बात करेंगे सिंगर युवराज के बारे में, जिन्हें बॉलीवुड में यूवी के नाम से जाना जाता है। यूवी हिमाचल और पंजाब के रहने वाले हैं। पंजाब इंडस्ट्री के लिए काफ़ी काम किया है, उसके बाद बॉलीवुड में भी काफ़ी धमाल मचाया है। बॉलीवुड की अगर बात करें, dabangg 2 का जो गाना है चिपकाले सैया फेविकोल से, रातों रात हिट हो गया था। और दूसरा गाने की अगर बात करें जवानी ले डूबी, कौन नहीं जानता इन गानों को। आज हम बात करेंगे महादेव शंभू के बारे में। जी हाँ, यूवी भजन भी गाता है और इसके भजन काफ़ी पॉपुलर है। कोई ऐसा लेवल नहीं है जिस पर ये सिंगिंग नहीं करते हैं। महादेव शंभू जो गाना है एक शिव भक्त के ऊपर है। ये सावन में लॉन्च किया गया, रातों रात ये वन मिलियन क्रॉस कर गया है। जिसे लिरिक्स हैं जिसके आंचल आहूजा के प्रोड्यूस किया है आकाश वशिष्ठ ने और म्यूजिक है संकल्प श्रीवास्तव का। इस मौके पर हमने यूवी से खास बातचीत की। देखिए क्या कहा यूवी ने।
शंभू हर हर महादेव शंभू, हर हर महादेव शंभू, हर हर महादेव शंभू। ये गाना है, आप सुनते रहिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत सारा प्यार दीजिए। हाय हाय जवानी ले डूबी, ओए होए जवानी ले डूबी, हाय हाय जवानी ले डूबी, ओए होए जवानी ले डूबी। हाय, मैं हूँ यूवी और आज मैं
और रातों रात वायरल हो गया, क्या कहना चाहें उसके बारे में?
देखिए, वायरल हो जाता है तो ये सबके लिए बड़ी खुशी की बात होती है और ऐसे ही मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ और बहुत मज़ा आ रहा है। मतलब मैं इस फेज़ को आ, मतलब दिल से आ, दिल से महसूस कर रहा हूँ, खुशी खुश महसूस कर रहा
किस तरह का मूड है इसमें और किस तरह लिरिक्स गाने वाने पूरा डिटेल के बारे में बात।
हूँ। देखिए, इसमें म्यूज़िक किया है संकल्प श्रीवास्तव ने, कमाल का म्यूज़िक दिया है और लिरिक्स बहुत अच्छे हैं इसके। आंचल ओझा ने लिरिक्स लिखे हैं और इनके जो शिप ऑफ the captain है आकाश विशिष्ट, जिन्होंने ये पूरा प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया और आयरिस म्यूज़िक उनका प्रोडक्शन लेवल लेबल जिसको बोलते हैं, तो आयरिस म्यूज़िक के नाम से ये कंपनी है जिन्होंने ये सब। और उसके बाद उन्होंने मेरे बारे में सोचा कि ये गाना मैं गाने वाला हूँ, तो ये आ, मेरे लिए बहुत खुशनसीबी वाली बात है और इतना अच्छा गाना मिला है और मैं उसके साथ न्याय कर पाया, तो यही मेरे लिए बड़ी अच्छी बात है, मेरी बहुत खुशी की बात है।
सर, कितना प्राउड फील करते हो आप? महादेव का हमेशा आपके ऊपर आशीर्वाद रहा है और आप साजिद वाजिद के नीचे आपने काम किया है, सीखे हैं।
जी।
जी देखिए, भगवान का आशीर्वाद होना बहुत ज़रूरी है और महादेव का आशीर्वाद मिल जाए तो और क्या चाहिए। तो मेरे साथ भी वही हुआ है। और साजिद वाजिद म्यूज़िक कंपोजर्स, मैंने उनको असिस्ट किया है, तो उनको असिस्ट करते करते बहुत सीखने को मिला। इतने बड़े बड़े सिंगर्स जब उनके लिए गाते थे तो मैं उनकी बारीकियां नोट करता था कि ये किस अंदाज़ से कैसे इतने गाने को इतना अच्छा बना देते हैं, इतना बड़ा बना देते हैं। तो वही कोशिश मैं भी करता हूँ और वही कोशिश कामयाब भी हो रही है।
आयरिस म्यूजिक के बारे में अगर बात करें, क्या कहना चाहोगे, किस तरह का म्यूजिक है?
देखिए, आयरिस म्यूज़िक जितना मुझे पता है इनके अभी तक नए नए एल्बम्स आए हैं इनके भी, and they are just beginners, लेकिन बिगनिंग में ही उन्होंने छक्का मार दिया है इस गाने के साथ। इससे पहले भी चार गाने शायद इनके रिलीज़ हुए हैं, मैंने वीडियोस देखे हैं, उसके गाने चेक किए हैं, बहुत अच्छे गाने। इनकी टीम बहुत अच्छी है, मतलब म्यूज़िक जो है बहुत अच्छा, बड़ा सोच समझ के करते हैं और उसको आगे कैसे ले जाना है थ्रू पी आर, जो कि आजकल बहुत ज़रूरी है, आ, वो कैसे करते हैं वो सब ये लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि Iris music is upcoming channel.
Sir इसमें अगर बात करें जो है, ये गाना आपको नहीं लगता थोड़ा लेट हो गया आपका? अगर पहले दिन आता तो और ज़्यादा इसको पॉपुलैरिटी मिल जाती।
सर क्या होता है कि ये if and buts हमेशा रहते हैं लाइफ में, कि अगर ये हो जाता तो ये हो जाता है, ये नहीं होता तो वो नहीं होता है, लेकिन एक्चुअली ये किसी को भी पता नहीं होता है। तो मुझे लगता है जब आए तब अच्छा आया, देर आए दुरुस्त आए, तो अच्छा ही हुआ है।
कैसे इसकी अगर गाना बनाइए थोड़ा बताना चाहेंगे, कैसे मूड में आए, फिर आपने सजेस्ट किया या आयरिस कंपनी ने?
देखिए, आयरिस म्यूज़िक ने जितना मुझे पता है, मुझे आकाश ने बताया था कि हम लोगों ने जब ये गाना रिकॉर्ड हो गया था उसके बाद मेरे को आकाश ने फ़ोन किया था तो कि यूवी बहुत अच्छा गाया, और तब मिक्स भी नहीं हुआ था गाना। और तब उन्होंने मुझे बोला कि हम लोगों ने ऐसा नहीं कि यूवी से गवा लो, ऐसा नहीं हुआ था, बोलते हम लोग बैठे, गाना बन चुका था, फिर हमने सोचा कि किससे गवाना है, तो हमने बहुत सारे नाम थे हमारे पास, तो उसमें से एक नाम था यूवी। तो उन्होंने फिर मुझे चूज़ किया, तो बड़ा ब्रेनस्टॉर्मिंग के बाद चूज़ किया, तो मुझे लगता है कि कुछ सोच समझ के किया होगा और मैं गाने के साथ न्याय कर पाया, ये अच्छी बात है।
गाने की लाइनें क्या है सर, गुनगुनाएंगे?
<clears throat> वैसे तो लाइन है महादेव शंभू, जो गाना हर हर महादेव शंभू, हर हर महादेव शंभू, शंभू मैं तो भक्त हूँ तेरा, दास हूँ और हूँ दीन, भोले ऐसा कर दो मुझको, हो जाऊं तुझ में लीन। हर हर महादेव शंभू, हर हर महादेव शंभू।
ये मुखड़ा है इस गाने का, आ, बहुत प्यारा मुखड़ा है।
सर गाने बहुत सारे आ चुके हैं इसके ऊपर, हर हर महादेव हर हर शंभू, तो इसमें अगर बात करें आपसे टेक्निकली वाइज, म्यूजिक वाइज, अलग से हटके क्या है,
जी जी, ये गाना अगर आप गाने पे ध्यान देंगे, ट्यून्स देखिए, मेरा मानना है कि पुरानी ट्यून्स हों या आज की ट्यून्स हों, हिंदी में नेचुरली कर रहे हैं तो वो इंडियननेस तो आएगी आएगी और वो आनी भी चाहिए, क्योंकि हम जिन लोगों को परोस रहे हैं, हम लोग बोलते रहते हैं वेस्टर्न वेस्टर्न वेस्टर्न, लेकिन हम जिनको परोस रहे हैं वो तो सब इंडियंस हैं और ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं। तो गाना जो इसकी जो लिरिक्स हैं और म्यूज़िक जो गाना का धुन है वो बहुत इंडियन है, बिल्कुल एकदम लोगों को तक पहुंचने वाली, दिल को छूने वाली। और जो इसका म्यूज़िक है वो एक फ्यूजन म्यूज़िक मैं कह सकता हूँ। उसमें डमरू का इस्तेमाल हुआ है रिदम में, तो नॉर्मली ढोलक तबला ही इस्तेमाल करते हैं, ढोलक तबला इसमें इस तरह के भजन्स में, लेकिन इसमें ढोलक तबला ना यूज़ करके परकशंस यूज़ हुए हैं, वेस्टर्न परकशंस भी हैं और रिदम बहुत ही अच्छी बनी है, तो वो शायद लोगों को कनेक्ट हो रही है। और उसका साउंड जो है तो it's very new age sound.
कितना इस गाने से क्या उम्मीद है आप?
देखिए, जो इस गाने से उम्मीद थी उससे बढ़ के ये हो रहा है, तो मुझे लगता है कि सब अच्छा हो रहा है सर।
सर आपकी शुरुआत पंजाबी से हुई है, कौन सा ऐसा गाना जिसने आपकी जिंदगी बदल दी?
जी जी, पंजाबी में मैंने बहुत सारे गाने गाए हैं।
पहला कौन सा गाना पंजाबी गुनगुनाएंगे कोई?
एक फिल्म थी भटिंडा एक्सप्रेस जो काफ़ी चली थी, उसमें एक गाना था मायनी, मायनी मैनू चैन ना आवे, मायनी दिल डुब डुब जावे, मायनी मायनी, ये गाना मेरा काफ़ी चला था।
सर सारेगामा के भी आप जजेस रहे हैं, क्या कहना चाहें, कितना मजा आता है उसमें, कितना मुश्किल होता होगा?
देखिए, जूरी में बैठना एक बहुत प्रिविलेज वाली बात है और बहुत ही सम्मान वाली बात है। सारेगामापा जी टी वी के लिए बैठना एक बहुत ही अच्छी बात है। तो आ, मुझे उस काबिल उन्होंने सोचा, आ, तो ये I am really thankful. और वहाँ पे सीखने को बहुत मिलता है, इतने अच्छे अच्छे सिंगर्स आते हैं, उनको जज करते करते उनकी बारीकियाँ भी हम लोग सीख जाते हैं।
अगर सिंगर नहीं होते तो यूं भी क्या होते?
आ, मुझे लगता है सिंगर नहीं होता तो सिंगर ही होता, मुझे और कुछ आता नहीं है लाइफ में।
मतलब रग रग में म्यूजिक बसा हुआ है।
<laughs> जी, म्यूज़िक ही है।
क्या घर का माहौल ऐसा था या?
मेरे अ, जो फैमिली बैकग्राउंड है वो आर्मी से रिलेटेड है, तो मैं आर्मी एरिया में ही रहा हूँ। सुबाथू एक हिमाचल में एक बहुत छोटी सी जगह थी सुबाथू, जो कि गोरखा रेजिमेंट वहाँ पे है और गोरखा ट्रेनिंग सेंटर है।
First four Gorkha regiment. तो मैं वहाँ पे रहा हूँ और केवी में पढ़ा हूँ, केंद्रीय विद्यालय में। तो टेंथ तक, ट्वेल्थ तक मैं उसी में पढ़ा हूँ। तो वहाँ का जो माहौल था वो पूरा देशभक्ति और सुबह सुबह फौजी घूम रहे हैं, शाम को फौजी घूम रहे हैं, तो वो सब देशभक्ति वाला एटमॉस्फेयर ज़्यादा था। और मेरे पेरेंट्स भी ये चाहते थे कि मैं आर्मी में जाऊँ, लेकिन somehow destiny plays the role और मैं आपके सामने गाना गा रहा हूँ। तो बस ये
ज़्यादा सर, जिससे आपकी एक पहचान बनी, दबंग का गाने गुनगुनाएंगे अपने फैंस के लिए?
<clears throat> Fevicol गाना था जहाँ से शुरुआत हुई थी। एक्चुअली शुरुआत तो उससे भी पहले हुई थी। आ, मैं और मिसेस खन्ना, जिसमें कि मैंने और सुनिधि ने गाना गाया था हैपनिंग, तेरे मुखड़े पे हाले जैसी वालियाँ हैपनिंग टंग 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 टंग, ये गाना था। Then Fevicol आया, फेवी फेविकॉल से फेविकॉल से, ये गाना आया। Then जवानी ले डूबी आए हाय जवानी ले डूबी आए हाय जवानी, ये गाना आया। फिर uh, वीरा एक सीरियल था स्टार प्लस का, वो बहुत बड़ा हिट हुआ था, उसके सारे गाने मैंने गाए थे, नाइन्टी परसेंट गाने। तो उसमें एक गाना था वो बहुत हिट हुआ था, ओ रब्बा।
पंजाबी सीरियल,
नहीं नहीं, वो हिंदी सीरियल था, पंजाबी बेस था।
हिंदी है, पंजाबी उस पर था, story base.
ओ रब्बा ओ रब्बा ओ रब्बा ओ रब्बा, ये बहुत बड़ा हिट हुआ था वीर। तो आ, मतलब बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं, लेकिन सब अपने आप में ख़ास हैं। और महादेव शंभू फिर से बहुत ख़ास है, Iris music।
Thank you sir हमसे बात करने के लिए।
Thank you.